भारत ने अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में इतिहास रच दिया है। भारत ने chandrayaan-3 को चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करा दिया है और यह अमेरिका, चीन और रूस के बाद जो है विश्व का चौथा देश बन गया है चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग कराने वालों की सूची में। आखिरकार 40 दिनों की लंबी अवधि के बाद हम लोगों का जो मिशन है वो पूरा हो गया है और हम लोग chandrayaan-3 को जिस मकसद के लिए चंद्रमा पर भेजे थे वो जो हमारा मकसद पूरा हो गया है और पूरा भारतवासी आज खुशी से फूले नहीं समा रहा है। हम सभी भारतवासी के लिए आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि भारत ने 40 दिनों की कड़ी मेहनत के बाद या 40 दिन के इंतज़ार के बाद जो है भारत के लिए खुशखबरी का दिन आया है कि chandrayaan-3 जो है 40 दिन पहले चंद्रमा पर भेजा गया था, भेजा गया था। आज वह चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करा दिया गया है और इसके साथ ही भारत, चीन, अमेरिका और रूस के बाद दुनिया का जो चौथा देश बन गया है। आखिरकार 40 दिनों की लंबी अवधि के बाद पृथ्वी से पृथ्वी से लेकर जो चंद्रमा की दूरी थी तीन दशमलव आठ ला, तीन दशमलव आठ चार लाख किलोमीटर, पृथ्वी से तीन दशमलव आठ लाख चार किलोमीटर की लंबी दूरी तय करने के बाद भारत chandrayaan-3 ने आज जो है चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग कर दिया है और ये अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में भारत ने आज इतिहास रच दिया है। साथ ही साथ चंद्रमा की दक्षिणी ध्रुव पर जो है चंद्रयान उतारने वाला दुनिया का पहला देश भारत बन गया है। चंद्रमा की दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रयान भेजने वाला भारत दुनिया का पहला देश बन गया है। वहीं बात करें चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग कराने के मामले की सूची में तो भारत जो है अमेरिका, रू-, रूस, अमेरिका और चीन के बाद इसका नंबर जो है 4 नंबर आ गया है। तो दुनिया अब जो है अमेरिका, रूस और चीन जैसे देशों को टक्कर दे रहा है। अब हम लोग बहुत आगे बढ़ चुके हैं। हमारे जो साइंटिस्ट थे जिन्होंने कड़ी मेहनत की थी उस मेहनत का फल मिल गया है। आगे का जो मिशन है हम लोग आशा करते हैं कि उस मिशन में भी हम लोग कामयाब होंगे और हम लोग इस मिशन को पूरा करने के लिए आए मिशन में हमारा जो जो लक्ष्य है हम भगवान से प्रार्थना करते हैं हम लोगों का वो सब लक्ष्य हासिल हो। धन-, धन्यवाद।